इसी तरह हर सीजन में सरकारी खरीद के लिए जिस तरह अभियान चलाया जाता है, वो भी पहले की तरह चलते रहेंगे। साथियों, किसानों को एमएसपी देने और सरकारी खरीद के लिए जितना काम हमारी सरकार ने किया है, वो पहले कभी नहीं किया गया। बीते पांच साल में जितनी सरकारी खरीद हुई है और 2014 से पहले के पांच साल में जितनी सरकारी खरीदी हुई है, उसके आंकड़े देखोगे तो कौन सच बोल रहा है, कौन किसानों के लिए काम कर रहा है, कौन किसानों के भलाई के लिए काम कर रहा है, इसकी गवाही वहीं से मिल जाएगी। इस साल कोरोना संक्रमण के दौरान भी रबी सीजन में किसानों से गेहूं की रिकॉर्ड खरीदी की गई है। इस साल रबी में गेहूं, धान, दलहन और तिलहन को मिलाकर किसानों को एक लाख तेरह हजार करोड़ रुपए एमएसपी पर दिया गया है। ये राशि भी पिछले साल के मुकाबले तीस।
काम किया जा रहा है। और इतना ही नहीं तो प्रधानमंत्री जी, अभी माननीय रविशंकर जी ने जो बताया कि बिहार के सभी पंचायतों तक ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क पहुंच चुका है और बिहार के सभी पैंतालीस हजार गांवों तक इंटरनेट की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। अब गांव के लोगों को भी सस्ते दर पर इंटरनेट का लाभ मिल सकेगा। आदरणीय प्रधानमंत्री जी, जब केंद्र राज्य दोनों मिल जाता है तो किस तरह का परिवर्तन आता है। यह पहला मौका बिहार के अंदर जब केंद्र राज्य दोनों में कोई टकराहट नहीं है, श्रेय लेने की होड़ नहीं है, केंद्र राज्य मिलकर काम कर रहा है। मुझे आज भी याद है कि डॉक्टर जगन्नाथ मिश्रा कांग्रेस से इसलिए अलग हो गए क्योंकि उन्होंने केंद्र पर सौतेलेपन का व्यवहार का आरोप लगाया था। आज केंद्र राज्य दोनों मिलकर काम कर रहा है। उसी का परिणाम है कि बिहार के हर घर में शौचालय है, हर गरीब के पास गैस कनेक्शन है, हर घर में पाइप्ड वाटर सप्लाई है, हर घर में बिजली है, हर सौ से ज्यादा की आबादी के गांव को पक्की सड़क से जोड़ा जा रहा है, हर गांव को पक्की नली गली से जोड़ा जा रहा है, हर गरीब का पक्का घर बन रहा है, पांच लाख तक का स्वास्थ्य सुविधा लोगों को दी जा रही है और अब हर गरीब के घर तक इंटरनेट की सुविधा और पहुंच सकेगी।
आदरणीय प्रधानमंत्री जी, आज के इस अवसर पर मैं एक और बात का उल्लेख करना चाहूंगा, क्योंकि सारे बिहार के लोग मर्माहत हैं। राज्यसभा के उपसभापति श्री हरवंश जी का बिहार और देश में बहुत सम्मानपूर्ण उनका जीवन रहा है कि लेकिन कल राज्यसभा में उनके साथ जो अमर्यादित घटना हुई है उसने पूरे बिहार की अस्मिता को ठेस पहुंचाई है। विपक्ष ने कल लोकतंत्र के मंदिर में जिस तरह का अमर्यादित बर्ताव व्यवहार किया है वो बेहद निंदनीय है। मैं इतना ही कहना चाहूंगा कि विपक्ष के इस अपमानजनक बर्ताव का बिहार की जनता करारा जवाब देगी। तो आदरणीय प्रधानमंत्री जी, फिर से एक बार आज उस पीएम पैकेज को क्रियान्वित करने के लिए, उसका शिलान्यास करने के लिए मैं।